Hello friends, आपका स्वागत है हमारे चैनल Info Govt Jobs पर। तो दोस्तों यहाँ पर आज का वीडियो आपका NCL Coal India drivers की जो वैकेंसी थी उसके ऊपर, क्योंकि कल यहाँ पर आपको पता है 11 जनवरी को काफ़ी छात्रों ने धरना प्रदर्शन किया NCL के सामने, तो उसके बाद में जो अपडेट निकल कर आई वो मैंने आपको बताई थी। पर दोस्तों यहाँ पर रात को ही NCL ने छात्रों को जिन्होंने दिया उनको बहुत ही बड़ा झटका दिया। जो भी इस एग्ज़ाम को कार्रवाई करवाना चाहते थे या फिर रद्द करवाने की मांग कर रहे थे उन सभी को यहाँ पर तकड़ा झटका है वो दिया है, क्योंकि NCL ने ऑफिशियली नोटिस है वो जारी कर दिया है कि हम ऑनलाइन यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कैंडिडेटों के करवाएंगे और जो भी कैंडिडेट शॉर्ट लिस्ट है वो यहाँ पर ऑनलाइन डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे, हम उनको लिंक देंगे और उस लिंक के ऊपर उनको ऑनलाइन डॉक्यूमेंट है वो सबमिट करने हैं और उसके बाद में आगे की प्रोसेस NCL online करेगा। तो इससे ये साबित होता है कि इससे जो छात्र ये विचार कर रहे थे कि हम 15 तारीख को बड़ा धरना करेंगे और यहाँ पर गेट ही नहीं ओपन होने देंगे, तो यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कैसे होगा, तो उनके मुंह पे यहाँ पे तमाचा पड़ा है। एक तरह से मान सकते हो आप, छात्रों के जो भी मन में थी उसके विरुद्ध ये हुआ है। और इसमें यहाँ पर NCL ने ये आपका जो ऑनलाइन सिस्टम करके वो आपका जो गेट वाला चक्कर ही ख़त्म कर दिया है। तो अब सिर्फ एक ही रास्ता है जिससे दोस्तों यहाँ पर छात्रों को न्याय मिल सकता है। अगर यहाँ पर भर्ती के अंदर आपको पता है धांधली हुई है कोई बड़े तौर पर, तो यहाँ पर आप छात्र यहाँ पर उसके अंदर ज़रूर सफल होंगे अगर वो यहाँ पर ये तरीका अपनाते हैं तो। अदरवाइज़ दोस्तों यहाँ पर बहुत ही कम तौर पर वो आपकी हुई है, यानी कि बहुत ही कम तौर पर चीटिंग होती है, तो उसमें यहाँ पर ये मामले नहीं आते हैं सामने। पर ये आपका लग रहा है ऐसा कि बड़े ही तौर पर यहाँ पर ये चीज़ है। तो अब यहाँ पर क्या करना होगा छात्रों को, और सांसद और मंत्री ने जो जांच के यहाँ पर किए थे कि हम जांच करवाएंगे, हम वो करवाएंगे, अखबार के अंदर 2-3 दिन हेडलाइन, अभी भी दोस्तों यहाँ पर सिंगरौली के अंदर जो लोकल अखबार है उसके अंदर अभी भी यहाँ पर ये सांसद और मंत्री इस भर्ती के विरुद्ध आवाज़ उठा रहे हैं, पर उसका क्या हुआ। तो स्टार्ट करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा आगे की अपडेट के लिए। तो पहले जो नोटिस जारी किया गया है वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो NCL की ऑफिशियली वेबसाइट पर मैं आ गया हूँ, जो कि यहाँ पर जिसके ऊपर NCL अपडेट देता है। तो इसके अंदर यहाँ पर कल ही रात को, देर रात को यहाँ पर अपडेट दी गई है। नीचे हम चलते हैं तो हमारे सामने यहाँ पर ये मिल जाता है HEMM Operator परीक्षित के पद हेतु शॉर्टलिस्ट अभ्यर्थियों हेतु सूचना। जो भी कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हैं उनके लिए यहाँ पर ये सूचना दी गई है। तो इस पर हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ये इस प्रकार से एक नोटिस है वो ओपन हो जाएगा इस प्रकार से। ये दोस्तों यहाँ पर दिया गया है, देख सकते हो 11 जनवरी की डेट में यहाँ पर ये नोटिस जारी किया गया है। इसमें बोला गया है कि जो भी कैंडिडेट 1/1/2021 की डेट में जो नोटिस आया था उसमें शॉर्ट लिस्ट है, शॉर्ट लिस्ट है, वो कैंडिडेट दोस्तों यहाँ पर मूल दस्तावेज और एक फोटोकॉपी स्वयं की आपकी अटेस्टेड फोटोकॉपी है वो होनी चाहिए उनके पास और उनको यहाँ पर शॉर्टलिस्ट करने सुझाव दिया जाता है कि शीघ्र ही NCL की वेबसाइट के ऊपर एक लिंक उनको प्रोवाइड करवाया जाएगा, जिस लिंक के ऊपर वो क्लिक करके जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनको अपलोड करने होंगे। अपलोड करने के बाद में नीचे एक डिक्लेरेशन भी है वो भी उनसे लिया जाएगा कि यहाँ पर ये NCL द्वारा कभी भी ये डॉक्यूमेंट मांगे जाएँ तो उनको प्रोवाइड करवाने होंगे। ये नहीं है किसी आप किसी और के डॉक्यूमेंट्स अपलोड या फिर कुछ भी मतलब जो डॉक्यूमेंट आपके पास है ही नहीं वो आप अपलोड कर दो। तो ये यहाँ पर आपसे एक डिक्लेरेशन है वो भी लिया जाएगा। तो ये यहाँ पर बोला गया है NCL के द्वारा ऑफिशियली बाईस दो दो हज़ार बीस को रोजगार सूचकांक जो आया था उसके आधार पर यहाँ पर बोला गया। तो इसमें आपके डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं पंद्रह जनवरी से और बीस जनवरी तक। पंद्रह जनवरी रात बारह बजे से लेकर बीस जनवरी रात बारह बजे तक आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर सकते हो। पाँच दिन का समय आपको दिया गया है। इसके बाद में देख सकते हो समस्त पद हेतु मतलब आपकी जो शैक्षिक योग्यता है वो अपलोड करना होगा। इसके बाद में नीचे यहाँ पर दिया गया है ड्रिल ऑपरेटर प्रशिक्षु पद हेतु तकनीकी योग्यता, यानी कि जो भी हैवी मोटर व्हीकल का जो आपका लाइसेंस है वो आपको यहाँ पर online copy licence with valid के साथ आपको अपलोड करना होगा। इसके बाद ड्रग लाइन ऑपरेटर के लिए भी आपका सर्टिफिकेट है, सर्विसमैन के लिए सर्टिफिकेट है, और आपका जो भी जाति जिसने भी O B C S S T का उसका यूज किया है वो यहाँ पर अपलोड करना होगा। ये यहाँ पर बोला गया है। और इसके बाद में एक डिक्लेरेशन है वो यहाँ पर करना होगा आपको क्लिक, ताकि कभी भी ये डॉक्यूमेंट्स आपसे मांगे जाएँ तो वहाँ पर आपको ये प्रोवाइड करवाने हों। तो ये दोस्तों यहाँ पर NCL के द्वारा प्रोसीजर है वो चेंज किया गया है। जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं उनके लिए, क्योंकि उनके प्रति भी NCL अच्छा यहाँ पर व्यवहार कर रहा है, क्योंकि उसमें भी आपका ऐसे नहीं बोलते हम कि सभी ऐसे हैं कैंडिडेट हैं, कुछ परसेंट हैं, पर यहाँ पर सभी काफ़ी मेहनत वाले भी लड़के हैं, उनके लिए यहाँ पर अच्छा काम है। बाकी जो यहाँ पर विरोध कर रहे हैं उनके लिए मैं बता दूँ कि अब उनके पास क्या रास्ता यहाँ पर बचा हुआ है। दोस्तों जो भी कैंडिडेट अभी विरोध कर रहे हैं उनके पास स्टार्टिंग से मैं यही बता रहा था कि यहाँ पर कोर्ट ही एकमात्र, जो जबलपुर हाई कोर्ट है वही एकमात्र रास्ता है जो कि एक लीगली तरीके से उसके खिलाफ लड़ा जा सकता है। अगर आपको लगता है कि इसके अंदर बहुत ज़्यादा तौर पर बड़ी धांधली हुई है और आपके पास प्रूफ है तो आप प्रूफ है वो कोर्ट में पेश कीजिए, रिट दायर कीजिए। रिट से आप जो यहाँ पर कोर्ट को अगर आप संतुष्ट करते हो तो कोर्ट उसके, उसके खिलाफ कार्रवाई करेगा और यहाँ पर इस भर्ती पर स्टे आ जाएगी। तो इसके बाद में उनसे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या फिर अगर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो जाते हैं तो भी यहाँ पर कोर्ट के अधीन वो रहेंगे और कोर्ट यहाँ पर उनको कभी भी उसको रोक सकता है और यहाँ पर ज्वाइनिंग उनसे पहले जो भी कैंडिडेट फेयर है उनको मिलेगा, कार्रवाई होगी एक कोर्ट का जो एक निश्चित प्रोसीजर है उसी के आधार पर। ये दोस्तों यहाँ पर धरने प्रदर्शन है, इससे यहाँ पर सिर्फ NCL पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा है, सिर्फ और सिर्फ छात्र, लोकल जो छात्र थे लगभग लगभग वो यहाँ पर इकट्ठे हुए थे, बाहर के छात्रों को ज़्यादा मतलब नहीं था। और जो नेता लोग हैं, जो सांसद लोग हैं, जो भी यहाँ पर इसमें अलग अलग पार्टी के जो पॉलिटिक्स हैं वो यहाँ पर जो शामिल हो रहे हैं, उनको भी दोस्तों सिर्फ और सिर्फ अपने वोट बैंक से मतलब है, क्योंकि वो इस मुद्दे को अलग ही लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं। इससे पहले वीडियो मैंने आपको बताया था कि वो उनकी मांग है वो अलग ही रहती है हमेशा। तो उनका क्या है कि एग्ज़ाम तो रद्द करवाई जाए नहीं, भर्ती ही पूरी रद्द करवाई जाए और दोबारा से नोटिफिकेशन जारी किया जाए। और दोबारा से जो नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा उसके अंदर जो भी लोकल कैंडिडेट हैं, जो यहाँ पर चार आईटीआई का नाम मैंने आपको बताया था, सोनभद्र और मिर्ज़ापुर है शायद, और आपका सिंगरौली के साथ जो भी चार आईटीआई हैं, उन आईटीआई के कैंडिडेटों को आईटीआई प्लेसमेंट के तौर पर लिया जाए। आप समझते हो जैसे प्राइवेट कंपनी आती है आईटीआई के अंदर, वो यहाँ पर उनका इंटरव्यू या फिर एग्ज़ाम लेती है, उसके बाद में उनको सिलेक्शन है वो दिया जाता है। तो वो इस मामले को ले जाना चाहते हैं पीछे की ओर, जबकि ये पुराना प्रोसीजर है, पहले होता था, पर यहाँ पर अब आपका सेंट्रल गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन है तो पूरे सेंटर का हक रहता है कि वो भी इसमें नौकरी करें, क्योंकि सेंटर की हाँ कुछ परसेंट कोटा जैसे अप्रेंटिसशिप वाले हैं वो यूपी और एमपी के हैं, क्योंकि सिंगरौली है वो यूपी और एमपी के मिडल में है, तो दोनों स्टेट्स के छात्र हैं वो अप्लाई करते हैं अप्रेंटिसशिप के अंदर। बाहर के छात्रों को मौका नहीं दिया जाता। पर ये जो परमानेंट जॉब है इसमें दोस्तों कुछ परसेंट हो सकता है कोटा, पर बिल्कुल सभी पोस्ट भरना भी ये जो अदर स्टेट के कैंडिडेट है उनके खिलाफ होगा, क्योंकि वो भी यहाँ पर उम्मीद करते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन में नौकरी करने का। तो ये दोस्तों यहाँ पर ये, इनका तो ये मांगे हैं जो कि पता नहीं मांगेंगे या नहीं मांगेंगे, चुनाव तक मांगते रहेंगे, उनका क्या है। पर जो लीगली प्रोसीजर है वो यहाँ पर NCL ने अपना किया है, और जो छात्रों की मांग थी वो भी NCL ने मांगी है, मतलब उनके खिलाफ भी कार्रवाई बैठाई है, चाहे वो खुद के डिपार्टमेंट की हो चाहे कुछ भी हो। अगर इसके अलावा भी छात्रों की मांग है, जैसे कि फिर भी अभी काफ़ी छात्र वो बोल रहे हैं कि अगर NCL के अधिकारी हैं तो वो उसी के खिलाफ कार्रवाई नहीं करेंगे, उधी उधर की उधर बात दब जाएगी, तो उनको लगता है तो वो कोर्ट में जा सकते हैं। वहाँ पर ही उन जो वो चाहते हैं, जो वो उनके पास प्रूफ है, जो वो देना चाहते हैं वो कोर्ट में दें, वहाँ पर उनका लीगली प्रोसेस दोबारा से लिया जाएगा। बाकी धरने प्रदर्शन है इसमें दोस्तों ये लीगली प्रोसेस नहीं है, इसमें आपको भी नुकसान हो सकता है, ये आप ध्यान में रखिएगा। तो मेरे पास जो जानकारी थी मैंने आपको दी, उम्मीद करता हूँ जानकारी हेल्पफुल। वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा छात्र जुड़े इसके साथ। अगर आपको लगता है कि गलत हुआ है तो आप कोर्ट में जा सकते हो, अदरवाइज़ दोस्तों आपको नेक्स्ट वैकेंसी की तैयारी है वो करनी चाहिए। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।